Good morning students, Maa Ram Murti Classes में मैं Sanjay Saini आप सभी का स्वागत करता हूं। Students, आज हम लोग Class -12 का फोर्थ चैप्टर की Exercise 4.2 के क्वेश्चन नंबर 24 व इससे आगे करेंगे। तो ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन क्या है Students? ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन हमने इस Determinant को इसके इक्वल प्रूव करना है। देखिए आपको एक बार पेज दिखा देता हूं ताकि आप वीडियो को पॉज करके आप इसकी पिक ले पाओ और बाद में आप क्वेश्चंस को करें। अब Students, इस Determinant को हमें इसके इक्वल प्रूव करना है। देखिए अब हमें 1 plus A square plus B square plus C square चाहिए। अगर मैं इस तरह से ऐड करता हूं तो ए स्क्वायर तो है, लेकिन यहाँ पे बी स्क्वायर नहीं है, सी स्क्वायर नहीं है। अगर ऐसे ऐड करता हूँ, यानी रो वाइज या कॉलम वाइज ऐड करें तो नहीं मिलता, हम ऐसे ऐड नहीं कर सकते। तो क्या कर सकते हैं Students, पहले मुझे A square B square C square चाहिए। तो एक काम हो सकता है, अगर मैं आर वन को ए से, are to को बी से और आर थ्री को सी से मल्टीप्लाई करूं तो यहाँ पे ए स्क्वायर, यहाँ पे ए स्क्वायर, इसलिए बी स्क्वायर हो जाएगा, फिर ये सी स्क्वायर हो जाएगा, यानी A square B square C square बन जाएगा। देखिए कैसे, multiply R one R two R three by A B C respectively. Respectively means R one को ए से, are to को बी से और आर थ्री को सी से मल्टीप्लाई किया। अब Students मैंने सिर्फ मल्टीप्लाई किया है, मैंने मल्टीप्लाई करके किसी अन्य रो में या कॉलम में ऐड या सब्सट्रैक्ट नहीं किया। अगर सिर्फ मल्टीप्लाई करता हूं तो डिवाइड भी करना पड़ेगा। तो मैंने ए से मल्टीप्लाई किया तो ए से डिवाइड किया, बी से मल्टीप्लाई किया तो बी से डिवाइड, सी से मल्टीप्लाई किया तो सी से डिवाइड। तो ए से आर वन को मल्टीप्लाई किया तो A into A square plus one, यहाँ पे ए स्क्वायर बी और यहाँ पे ए स्क्वायर सी, और यहाँ पे Students बी से मल्टीप्लाई किया इसको तो B into B square into A, यहाँ पे B into B square plus one और यहाँ बी स्क्वायर सी, और इसको सी से मल्टीप्लाई किया तो ये C square A, C square B और ये C into C square plus one. अब देखिए Students, आर वन को ए से, are to को बी से, आर थ्री को सी से मल्टीप्लाई किया था तो हमने ए बी सी से डिवाइड कर दिया Determinant को। अब जैसे मैंने मल्टीप्लाई किया आर वन को ए से, are to को बी से, आर थ्री को सी से, अब वैसे ही मैं कॉमन लूंगा, टेक कॉमन क्या मल्टीप्लाई किया था ए बी सी, तो मैं ए बी सी कॉमन लूंगा। ए बी सी कहाँ से लूंगा Students, ये देखने की बात है। अगर आर वन को ए से मल्टीप्लाई किया है तो Students इसका जो कोरस्पॉन्डिंग कॉलम है, यानी आर वन का जो कॉलम बनेगा वो बनेगा सी वन। Are to को बी से मल्टीप्लाई किया है तो आर टू का जो कॉलम बनेगा कोरस्पॉन्डिंग वो बनेगा सी टू। और आर थ्री को सी से मल्टीप्लाई किया है तो हम सी थ्री से कॉमन लेंगे किसको, ए बी सी को। यानी ये चीज आपने ध्यान रखनी है। अगर आर वन को ए से मल्टीप्लाई किया है तो जब कॉमन लेंगे तो सी वन से ए कॉमन लेंगे, are to को बी से तो सी टू को से बी कॉमन लिया, आर थ्री को सी से मल्टीप्लाई किया तो सी थ्री से हमने सी कॉमन लिया। Take common A B C from C one C two C three respectively. अब देखिए Students यहाँ पे ए यहाँ से कॉमन लिया, यहाँ से ए से मल्टीप्लाई तो ए सी वन से कॉमन लेना है, यानी यहाँ से ए की लिया, यहाँ से बी लिया और यहाँ से सी लिया, तो ए बी सी बाहर आ गया हमारे पास ए बी सी। अब यहाँ से ए कॉमन लिया तो सी वन में बन गया ए स्क्वायर प्लस वन, ये बी स्क्वायर और ये सी स्क्वायर। यहाँ से बी कॉमन लिया, ये ए स्क्वायर, ये बी स्क्वायर प्लस वन और ये सी स्क्वायर। यहाँ से सी कॉमन लिया, यहाँ पे ए स्क्वायर बी स्क्वायर और ये सी स्क्वायर प्लस वन। अब स्टूडेंट इससे ये कैंसिल। अब देखिए अब आपको चाहिए क्या, one plus A square plus B square plus C square, तो ये बन गया। देखिए अगर इसमें इसको ऐड कर दूं, यानी आर वन में क्या करें, R one plus R two plus R three अगर कर देता हूं तो मेरे पास क्या बन जाएगा आर वन में, A square plus B square plus C square plus one, ये भी A square plus B square plus C square plus one, यहाँ पे भी A square plus B square plus C square plus one. तो यहाँ पे बी स्क्वायर, ये बी स्क्वायर प्लस वन और ये बी स्क्वायर, यहाँ पे सी स्क्वायर, ये सी स्क्वायर, ये सी स्क्वायर प्लस वन। तो यहाँ से कॉमन ले लिया A square plus B square plus C square plus one, C square plus one common, और यहाँ पे क्या बच गया स्टूडेंट, वन वन वन, ये बी स्क्वायर, ये बी स्क्वायर प्लस वन और ये बी स्क्वायर, ये सी स्क्वायर, ये सी स्क्वायर, ये सी स्क्वायर प्लस वन। आगे क्या करेंगे Students, वन वन वाली प्रॉपर्टी, तो वन वन वाली प्रॉपर्टी क्या है, सी वन की जगह क्या करेंगे, C one minus C two, और सी टू की जगह C two minus C three. तो यहाँ बनेगा students A square B square plus C square plus one, one minus one ये जीरो, ये माइनस वन और ये जीरो, यहाँ पे ये जीरो, ये वन और ये माइनस वन और ये one B square C square plus one. अब इसको एक्सपेंड करते हैं Students, तो A square plus B square plus C square plus one, इसको एक्सपेंड करते हैं फर्स्ट रो से, प्लस माइनस प्लस, प्लस का वन इंटू फर्स्ट रो में इसको छोड़ो इसको छोड़ो, तो माइनस और माइनस प्लस का वन माइनस इसकी मल्टीप्लाई यहाँ जीरो, तो ये क्या बना A square plus B square plus C square plus one. So this you have to prove this is equal to right hand side.
तो यहाँ पे भी देखिए Students, सिर्फ हमने सिर्फ पहली प्रॉपर्टी में सोचा, दूसरी तीसरी बाकी सब अपने आप होता गया ये सब। अब हम करते हैं इसका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन। तो ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन क्या है Students, हमें इस Determinant को जीरो के इक्वल प्रूव करना है। देखिए Students यहाँ पे अगर मैं इसको ए से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ए बी सी बन जाएगा, यहाँ भी ए बी सी, तो A B plus A C. यहाँ इसको बी से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये ए बी सी, ये बी ए बी सी, ये B C plus A B. इसको सी से मल्टीप्लाई कर दूं, ए बी सी, ये ए बी सी, ये B C A plus C B. तो यहाँ फिर यहाँ पे भी ए बी सी है और यहाँ भी ए बी सी बन गया, तो यहाँ से कॉमन ले लेंगे हम लोग। तो क्या करें Students, multiply R one R two R three by R one को ए से, ए, आर टू को बी से, आर थ्री को सी से रिस्पेक्टिवली। मल्टीप्लाई किया Students तो डिवाइड भी करेंगे बाहर, तो one by A B C, A से मल्टीप्लाई किया तो बी से सी से, तो अब इसको ए से मल्टीप्लाई किया तो A B square C square, ये ए बी सी बन गया, और यहाँ से A B plus A C, यहाँ पे बी से मल्टीप्लाई किया इसको, इसको बी से मल्टीप्लाई किया तो B C square A square, और ये ए बी सी और ये B C plus A B. इसको सी से मल्टीप्लाई किया तो A square B square C, ये ए बी सी और ये A C plus B C. अब Students यहाँ से ए बी सी कॉमन है, यहाँ से ए बी सी कॉमन है, तो A B C R one से और सी वन से और सी टू से कॉमन आ गया, तो ए बी सी यहाँ आ गया, एक यहाँ से ए बी सी कॉमन आया, एक यहाँ से, बच नीचे ए बी सी पड़ा है, तो अंदर क्या बच गया हमारे पास, ए बी सी कॉमन लिया तो यहाँ बी सी, यहाँ सी ए, यहाँ ए बी, यहाँ वन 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 और यहाँ A B plus A C, यहाँ B C plus A B और यहाँ ए सी प्लस बी सी। अब Students अगर मैं इसको इसमें ऐड कर देता हूँ या इसको इसमें ऐड कर दूँ तो यहाँ पे A B plus B C plus A C बन जाएगा, या B C plus A B plus A C, A C plus B C plus A B, तो यानी ये फैक्टर फिर कॉमन आ जाएगा। तो मैंने क्या किया, अब सी थ्री में क्या कर दिया, C three plus C one, इससे ए कैंसल, तो ए बी सी यहाँ पे C one as it is, B C C A A B, one one one, यहाँ पे A B plus A C plus B C, यहाँ C A plus B C plus A B और यहाँ A C plus B C plus A B. अब देखिए Students ये A B plus B C plus A C ये सारा फैक्टर कॉमन आ जाएगा यहाँ से, तो हमारे पास बनेगा ए बी सी और यहाँ पे factor common A B plus B C plus A C common, अंदर बच गया हमारे पास B C C A A B one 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 one. तो यहाँ पे C two is identical to C three, so C two is identical to C three, its value is zero.
देखिए Students ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन क्या कहता है। ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन कहता है ए प्लस बी का whole square C A B C, यानी ये जो Determinant है इसको इसके इक्वल प्रूव करना है। अब यहाँ पे थोड़ा प्रॉपर्टी लगाते टाइम हम सोचेंगे और पहली प्रॉपर्टी को ध्यान से सोचेंगे, और सोचने का वे क्या है, जैसे ये ए और बी है इसको सी से मल्टीप्लाई करो, बी और सी है इसको ए से मल्टीप्लाई करो, सी और ए है इसको बी से मल्टीप्लाई करो। तो लिखेंगे हम multiply R one R two R three by, इसको किससे मल्टीप्लाई करना है Students, ए और बी है सी से, इसको ए से और इसको बी से रिस्पेक्टिवली। मल्टीप्लाई किया तो डिवाइड भी करेंगे one by A B C. अब हमारे पास ए प्लस बी का स्क्वायर इंटू सी, इसको सी से मल्टीप्लाई किया, सी स्क्वायर ए और ये सी स्क्वायर बी। यहाँ इसको बी प्लस सी, इसको ए से मल्टीप्लाई करना है ना, ए से, ये देखिए are to को ए से मल्टीप्लाई करना है, तो इसको ए से मल्टीप्लाई करो ए स्क्वायर सी, ये A into B square B plus C का होल स्क्वायर और ये ए स्क्वायर बी। इसको सी से मल्टी, ये इसको बी से मल्टीप्लाई करना है, आर थ्री को बी से, देखिए तो बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो बी स्क्वायर सी और यहाँ पे बी स्क्वायर ए और यहाँ पे B into C plus A का होल स्क्वायर। अब देखिए Students, अगर मल्टीप्लाई ऐसे किया है आर वन को ए सी से, are to को ए से और आर थ्री को बी से, तो कॉमन भी वैसे ही लेंगे, यानी सी वन में से हम कॉमन लेंगे सी, सी टू में से कॉमन लेंगे ए और सी थ्री में से लेंगे बी, यानी इसके जो कोरस्पॉन्डिंग कॉलम है उनमें से सेम चीज कॉमन लेंगे, यानी take common common C A B, C A B from कहां से Students, आर वन का corresponding column C one, R two का सी टू और आर थ्री के यहाँ सी थ्री, यानी उन्हीं के जो कोरस्पॉन्डिंग कॉलम है उनमें से कॉमन लेंगे वही चीज सी ए बी। यानी अगर आर वन को सी से मल्टीप्लाई किया है तो यहाँ से सी कॉमन लेंगे, are to को सी बी से ए से मल्टीप्लाई किया यहाँ से ए कॉमन लेंगे, आर थ्री को बी से मल्टीप्लाई किया यहाँ से बी कॉमन लेंगे रिस्पेक्टिवली। जब कॉमन लेंगे Students तो क्या बनेगा हमारे पास, ए बी सी कॉमन ले लिया हमने, ए बी सी अंदर बच गया, यहाँ से सी कॉमन लिया तो यहाँ बच गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यहाँ पे ए स्क्वायर और यहाँ पे बी स्क्वायर, यहाँ पे सी स्क्वायर, यहाँ पे बी प्लस सी का होल स्क्वायर और यहाँ पे बी स्क्वायर, यहाँ पे सी स्क्वायर, यहाँ पे ए स्क्वायर, यहाँ पे सी प्लस ए का होल स्क्वायर, ये बच गया Students, यहाँ से ये कैंसिल। अब देखिए Students यहाँ पे जीरो बन सकता है, हमारा ध्यान जीरो बनाने की ओर होता है, क्या करें अगर इसमें से इसको माइनस करें तो ये जीरो बन जाएगा, यहाँ भी जीरो बन सकता है अगर इसमें से इसको माइनस करें, यानी सी वन में क्या प्रॉपर्टी लगाएं, C one minus C three, और सी टू में क्या प्रॉपर्टी लगाएं, सी टू में C two minus C three. तो प्रॉपर्टी लगाते हैं Students, यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसमें से इसको माइनस करना माइनस सी स्क्वायर, तो यहाँ A square minus A square zero, और यहाँ बी स्क्वायर में से हम माइनस करेंगे सी प्लस ए का होल स्क्वायर। अब इसमें से इसको माइनस करो जीरो, इसमें से इसको माइनस करो बी प्लस सी का होल स्क्वायर में से ए स्क्वायर को माइनस करो, इसमें से इसको माइनस करो बी स्क्वायर में से माइनस करो सी प्लस ए का होल स्क्वायर, यहाँ सी स्क्वायर ए स्क्वायर, यहाँ सी प्लस ए का होल स्क्वायर। अब Students यहाँ पे देखिए वो A square minus B square का फार्मूला ए माइनस बी और ए प्लस बी, ये सारा ए और ये हो गया बी, यानी X square minus Y square का फार्मूला एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई, ये सारा एक्स और ये वाई, तो हमारे पास फार्मूला बन गया एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई, यानी A plus B minus C into A plus B plus C, एक बार प्लस और एक बार माइनस, ये जीरो। इसी तरह से यहाँ पे B plus C plus A, एक बार माइनस करोगे इसको, जब माइनस करोगे तो B minus C minus A बन जाएगा, यहाँ जीरो। इसी तरह यहाँ पे A square minus B square का ए, एक बार प्लस और एक बार minus, B plus C plus A, एक बार minus B plus C minus A, और यहाँ पे एक बार प्लस एक बार minus, B plus C plus A और यहाँ B minus C minus A, जब इसको माइनस करोगे तो ये माइनस आ जाएगा, ये as it C square A square, और यहाँ पे जब इसको खोलेंगे C square plus A square plus two C A. So students यहाँ पे टेक कॉमन लेंगे, सी वन से भी हमारे पास A plus B plus C common है और सी टू से भी A plus B plus C. Take common A plus B plus C from C one and C two, दोनों से कॉमन लेंगे, सी वन से भी और सी टू से भी, तो A plus B plus C यहाँ से भी कॉमन यहाँ से भी, तो हमारे पास क्या बचेगा students, A plus B plus C common आ जाएगा हमारे पास, A plus B plus C दो बार कॉमन आ गया तो यानी इसकी पावर दो हो जाएगा, और अंदर क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा A plus B minus C, ये देखिए A plus B minus C zero, A plus B minus C zero लिख देता हूँ मैं, A plus B minus C ये जीरो, और तीसरे में बचा हमारे पास यहाँ बचा B minus C minus A, तो ये आएगा आएगा B minus C minus A. आप देखिए Students यहाँ से क्या कॉमन लिया हमने, A plus B plus C ये zero, B plus C minus A, ये बन जाएगा zero B plus C minus A, और यहाँ से B A plus B plus C common ले लिया तो B minus C minus A, तो बी यहाँ जाएगा B minus C minus A, और यहाँ पे क्या है students, C square A square, ये है C square A square C square plus A square plus two C A. अब Students देखिए यहाँ पे क्या प्रॉपर्टी लगाए हम, हम यहाँ पे इन दोनों को खत्म कर सकते हैं। कैसे हो, हो जाएंगे कैंसिल, कैसे हो जाएंगे, अगर आर थ्री में से इसमें से इसको ही माइनस करो और इसको ही माइनस करो तो ये दोनों खत्म हो जाएंगे Students. तो हम क्या करें, आर थ्री में क्या प्रॉपर्टी लगाएं, R three minus R one minus R two, तो A plus B plus C का होल स्क्वायर हमारे पास बचेगा A plus B minus C zero C square, ये zero B plus C minus A A square. अब यहाँ पे क्या प्रॉपर्टी लगाई है, इसमें से इन दोनों को माइनस करना है, तो यहाँ पे जब इसमें से माइनस करोगे B minus C minus A में से इसको माइनस करो जीरो और इसको माइनस करो minus A minus B plus C हो जाएगा, और जब इसमें से इसको माइनस करो B minus C minus A में से इसको माइनस करो माइनस का बी माइनस का सी प्लस का ए और ये माइनस का जीरो, और जब इसमें से माइनस करोगे student C square plus A square plus two C A में से इन दोनों को माइनस करो माइनस का सी स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर, तो ये बचेगा Students, ये लिख दिया। अब a plus B plus C का होल स्क्वायर, यहाँ पे बचा a plus B minus C zero C square और ये zero B plus C minus A ये ए स्क्वायर, और यहाँ पे देखिए Students यहाँ पे बी से बी कैंसिल और सी से सी कैंसिल, यहाँ पे बी से बी कैंसिल और ए से ए कैंसिल, यहाँ से इससे ए कैंसिल और इससे ये कैंसिल, तो हमारे पास बच गया Students यहाँ पे माइनस ए और माइनस ए माइनस का टू ए, ये माइनस का सी और माइनस का सी माइनस का टू सी और यहाँ पे टू सी ए। अब Students यहाँ पे देखिए टू कॉमन ले लिया यहाँ से सारी से, जब टू कॉमन लेंगे हम तो two A plus B plus C सारे का स्क्वायर और A plus B minus C zero C square और यहाँ zero B plus C minus A A square और यहाँ माइनस ए माइनस सी और ये सी ए।
अब Students हमारा ध्यान होता है जीरो बनाने की ओर। अब यहाँ पे जीरो बन सकता है कैसे, अगर इसमें यानी ये क्या है सी थ्री, सी थ्री में क्या करूं, सी थ्री में मैं अगर इसको सी से ए से डिवाइड कर दूं या सी से डिवाइड करके, सी से डिवाइड कर दिया तो ए बच जाएगा और इसमें प्लस कर दूं, यानी सी थ्री में क्या करूं, सी थ्री को ए से डिवाइड करके प्लस कर दूं, ए से डिवाइड करके प्लस करो, ये, ये सी से डिवाइड करके, सी थ्री में सी से डिवाइड करके प्लस करो, सी से डिवाइड करके इसमें प्लस करो तो ये सी का कैंसिल हो जाएगा और ए प्लस ए जीरो हो जाएगा, माइनस का ए प्लस ए जीरो। इसी तरह से सी टू में यहाँ पे जीरो बन सकता है Students, क्या करूँ, सी टू में इसको किससे डिवाइड करके प्लस करो, इसको ए से डिवाइड करो और minus C plus C zero हो जाएगा, यानी सी थ्री को प्लस करो ए से डिवाइड करके। तो ये दोनों प्रॉपर्टी लगाई Students, तो यहाँ बना two A plus B plus C का होल स्क्वायर। यहाँ पे सी वन में सी यानी सी वन में क्या प्रॉपर्टी लगाई है Students, ये ये जो प्रॉपर्टी है Students ये सी वन में लगी है ना, क्योंकि सी वन में प्लस करना है, सी वन में प्लस करना है हमने, ये यहाँ पे गलत ले लिया था। सी यहाँ पे इसमें प्लस करो इसको सी से डिवाइड करके, तो minus A plus A zero, यानी सी वन में प्लस किया है मैंने किसको, सी थ्री को सी से डिवाइड करके, तो सी वन में सी थ्री को डिवाइड करके प्लस करो तो A plus B minus C में प्लस करना है इसको सी से डिवाइड करके, तो प्लस का सी बच जाएगा। इसको जीरो में प्लस करना है इसको सी से डिवाइड करके, तो ए स्क्वायर बाय सी, और माइनस ए में इसको सी से डिवाइड करके प्लस करोगे तो माइनस ए में प्लस करोगे किसको, सी ए को सी से डिवाइड करके, तो ये जीरो हो जाएगा। और सी टू में भी क्या है, सी टू में प्लस करो किसको, इसको सी थ्री को ए से डिवाइड करके, यानी सी स्क्वायर को ए से, इसको सी स्क्वायर को ए से डिवाइड करके प्लस करो। इसमें भी b plus C minus A में इसको ए से डिवाइड करके प्लस करोगे तो ये प्लस का ए ए बच जाएगा, और ये माइनस सी में प्लस करो इसको ए से डिवाइड करें सी ए बाय ए, तो ये है, ये बच जाएगा, और यहाँ पे C square A square C A. अब Students यहाँ बचा two into A plus B plus C, और यहाँ बना ए प्लस बी बच गया, या इससे ए कैंसिल, और ये ये बच गया ए स्क्वायर बाय सी, और यहाँ बच गया students A minus A plus A zero, यहाँ सी स्क्वायर बाय ए, यहाँ इससे ए कैंसिल, ये बी प्लस सी, और यहाँ C plus minus C plus C zero, और यहाँ C square A square C A, ये बन गया। अब Students हम इसको एक्सपेंड करते हैं by C three R three, expand करते हैं आर थ्री से two into A plus B plus C. R three से कैसे एक्सपेंड हो गए students, plus minus plus minus plus minus plus, plus का सी ए इंटू, हम इसकी इसको छोड़ देंगे और इसको छोड़ देंगे, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ, यानी ए प्लस बी की मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग किसके साथ, बी प्लस सी के साथ, माइनस का sign A square by C की मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग किसके साथ, सी स्क्वायर बाई ए के साथ, सी स्क्वायर बाई ए के साथ। इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, तो जो हमारे पास बचेगा वो क्या बचेगा Students, ये बनेगा हमारे पास टू इंटू यहाँ पे ये देखिए A plus B plus C का स्क्वायर है, तो यहाँ स्क्वायर लिखते जाइए, तो यहाँ बचेगा students two into A plus B plus C का होल स्क्वायर, और ये सी ए इंटू ये क्या है, ए प्लस बी की मल्टीप्लाई है मेरे पास बी प्लस सी के साथ, और माइनस ये ए सी बच गया। अब पहले इनकी मल्टीप्लाई करते हैं students, two into A plus B plus C का whole square C A into, अब इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करो A B plus B square, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करो ए सी प्लस बी सी, और ये माइनस का ए सी, इससे ये कैंसिल हो गया Students. अब इसमें से इसमें से और इसमें से बी कॉमन है, तो two into A plus B plus C का होल स्क्वायर, यहाँ से बी कॉमन ले लिया तो सी ए बी बाहर, अंदर A plus B plus C बच गया, तो ये हमारे पास क्या आया students, two into A plus B plus C की whole cube into A C A B है ना, एक की होगी और दो पावर ए तीन होगी, तो सी ए बी को हम ए बी सी बोल सकते हैं, तो यही हमें प्रूव करना था। So this is equal to right hand side, so left hand side is equal to right hand side. अब Students इसका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं। तो ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन क्या है हमारे पास Students, हमें इसको इसके इक्वल प्रूव करना है, तो हमें यहाँ चाहिए A square plus B square plus C square A plus B plus C. तो हम क्या करें Students, देखिए इसको पहले ओपन करते हैं हम लोग, इस आइडेंटिटी को खोलते हैं, बी प्लस सी का whole square B square plus C square plus two B C, यहाँ पे C square plus A square plus two C A, और यहाँ पे students A square plus B square plus two A B, और यहाँ पे ए स्क्वायर, ये बी स्क्वायर, ये सी स्क्वायर, यहाँ पे बी सी, सी ए और ए बी। अब Students क्या करें, अगर मैं इसमें इसको ऐड कर दूं और इसको दो से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दूं, अगर इसको ऐड करूं तो A square plus B square plus C square बन जाएगा, लेकिन दो से मल्टीप्लाई करके इसको माइनस करूं ये कैंसिल हो जाएगा, तो मेरे पास A square plus B square C plus C square बन जाएगा। तो मैंने क्या किया, सी वन में क्या किया, सी वन में सी टू को ऐड कर दिया और सी थ्री को दो से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दिया, तो हमारे पास बनेगा B square plus C square plus A square और टू बी सी। ये जब जब मैंने इस इसमें इसको ऐड किया और इसको दो से मल्टीप्लाई करके, लो चलो मैं कर लिख देता हूँ सारा, two A B C, two B C है ये, C one. इसमें इसको ऐड किया ए स्क्वायर और इसको दो से मल्टीप्लाई करके माइनस किया सी थ्री को, माइनस टू बी सी। तो यहाँ पे C square plus A square plus two C A में क्या किया, इसको ऐड किया बी स्क्वायर और इसको टू से मल्टीप्लाई करके माइनस टू सी ए। इसमें A square plus B square plus two A B में मैंने क्या किया, इसको प्लस किया और इसको दो से मल्टीप्लाई करके माइनस किया टू ए बी। और second column as it is A square B square C square और ये बी सी, ये सी ए और ये ए बी। अब देखिए Students, यहाँ से ये कैंसिल, यहाँ से ये कैंसिल, ये कैंसिल, तो A square plus B square plus C square बच गया सारी में। तो ये कॉमन आ गया हमारे पास बाहर, A square plus B square plus C square common, अंदर बच गया हमारे पास वन वन वन, ये A square B square C square, यहाँ बी सी सी ए और ए बी। अब इसके बाद Students आप लोग खुद करेंगे वन वन वाली प्रॉपर्टी लगा करके, आर वन में लगाएंगे R one minus R two और are to में लगाएंगे R two minus R three. Then do yourself, आप अपने आप करेंगे। इसके बाद तो बहुत सिंपल क्वेश्चन हो जाता है। इसके बाद तो ये ऐसा ही क्वेश्चन हो जाता है जैसे कि मैंने आपको ये करवाया है, ये देखिए ये वाले, ये ये लगाएं आप, ये इसी तरह का क्वेश्चन बन जाते हैं। फिर उसके बाद तो, तो इसके बाद आपने खुद करना है। इसके बाद मुझे A square plus B square plus C square मिल गया, फिर B minus C, C minus A minus B plus A plus B plus C, ये आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपने खुद करना है इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट हम Students ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसमें हमें इसको इसके इक्वल प्रूव करना है। तो यहाँ पे भी कैसे प्रॉपर्टी सोचेंगे, बी और सी है इसको ए से, सी और ए है इसको बी से, ये ए और बी है इसको सी से मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई करेंगे, multiply R one R two R three by A B C respectively. जब मल्टीप्लाई करेंगे Students तो क्या क्या बनेगा, इसको ए से मल्टीप्लाई करोगे तो A into B square plus C square, ये ए स्क्वायर बी और ये ए स्क्वायर सी। इसको बी से मल्टीप्लाई करें, B into B square into A, यह बन जाएगा B into C square plus A square और ये बन जाएगा बी स्क्वायर सी। इसको सी से मल्टीप्लाई करना है, ये आ जाएगा C square A C square B और ये C into A square plus B square. अब Students क्योंकि मल्टीप्लाई किया है सिर्फ तो डिवाइड भी करेंगे हम लोग ए बी सी। अब वैसे ही कॉमन लेंगे, take common वही चीज कॉमन ले लेंगे ए बी सी। कहाँ से लेंगे Students, फ्रॉम कहाँ से, आर वन से ए, are to से बी और आर थ्री से सी मल्टीप्लाई किया, तो हम सी वन में से ए, सी टू में से बी और सी थ्री में से सी कॉमन लेंगे। From C one, C two, C three में से ए बी सी कॉमन लेंगे। तो सी वन में से क्या लेना Students, ए, तो यहाँ से ए कॉमन लें तो ए आ गया बाहर, यहाँ से बी लेंगे तो यहाँ बी आ गया बाहर, यहाँ से सी लेंगे तो सी आ गया, नीचे बच गया ए बी सी। अब यहाँ से ए कॉमन लिया तो B square plus C square, यहाँ पे बन गया बी स्क्वायर और यहाँ पे सी स्क्वायर। यहाँ से बी कॉमन लिया तो A square C square plus A square, ये हो गया सी स्क्वायर। यहाँ से सी कॉमन लिया तो A square B square A square plus B square. अब Students इससे कैंसिल। अब हमारी जो ध्यान है वो ज़्यादा से ज़्यादा जीरो बनाने की ओर है, तो यहाँ पे देखिए Students, यहाँ पे जीरो बन सकता है अगर इसमें से इसको माइनस करें, इसको माइनस करें, यानी आर वन में से क्या करें, R one minus R two minus R three, तो हमारे पास बनेगा इसमें ये यहाँ जीरो बन जाएगा। जब इसमें से इसको माइनस करोगे, इसको माइनस करोगे तो ये ए स्क्वायर से A square cancel, minus C square minus minus two C square, यहाँ पे इसमें से इसको माइनस करो इसको, तो ये आ जाएगा माइनस का टू बी स्क्वायर, ये B square C square plus A square B square, ये C square C square A square plus B square. अब Students क्या करोगे आप, यहाँ से टू कॉमन लिया, अंदर बच गया zero minus C square minus B square B square C square plus A square B square, यहाँ पे सी स्क्वायर सी स्क्वायर और A square plus B square. अब Students क्या करो, यहाँ पे प्रॉपर्टी लगाओ, यहाँ पे जीरो बना सकता हूँ, क्या करें, इसमें इसको ऐड कर दें और यहाँ जीरो बन जाएगा जब इसमें इसको ऐड कर दें, यानी आर थ्री में क्या करें, R three plus R one, और are to में यहाँ भी जीरो बन सकता है, are to में भी R two plus R one करेंगे, R two plus R one, ठीक। तो यहाँ पे टू इंटू जीरो, ये minus C square minus B square, यहाँ पे Students जब इसमें इसको ऐड करो तो ये बी स्क्वायर, इसमें इसको ऐड करोगे तो ये ए स्क्वायर और इसमें ये जीरो बन जाएगा। यहाँ पे इसमें इसको ऐड करो तो सी स्क्वायर, ये जीरो बन जाएगा, इसमें इसको ऐड करोगे तो ये ए स्क्वायर। अब इसको एक्सपेंड करते हैं Students, तो टू एक्सपेंड करते हैं आर वन से, आर वन से एक्सपेंड करो टू इंटू प्लस माइनस, इसके साथ माइनस लगाओगे तो माइनस और माइनस प्लस का सी स्क्वायर इंटू, इसको छोड़ दोगे इसको छोड़ दोगे तो B square A square minus zero. अब plus minus plus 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 minus minus रहेगा, ये बी स्क्वायर इंटू, इसको छोड़ दो इसको छोड़ दो, ये zero minus C square A square. तो Students हम यहाँ पे कर रहा हूँ बाकी का हिस्सा, तो हमारे पास बचा ये ये यानी टू इंटू यहाँ पे A square B square C square, A square B square C square और माइनस ये बी स्क्वायर को माइनस इससे मल्टीप्लाई माइनस माइनस प्लस का A square B square C square. तो ये two into A square B square C square plus A square यानी two A square B square C square और two into two four A square B square C square. So this we had to prove. ये देखिए। सो Students आज के लिए इतना ही, बाकी के जो क्वेश्चन है हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है वे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.